नमस्कार दोस्तों स्वागत है हमारी य्टूप चैनल में दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करना वाले हैं एक 11 अगस्त से 19 अगस्त तुला रासी के महारासी फल के बारे में दोस्तों इन नो दिनों में आपके जिन्दिगी में होने वाला है पांच बड़े भयानक चमतकार जीहां दोस्तों अब आपके जीवन ही बदल जाएगा दोस्तों आपके जीवनकाल में भागवान बनकर आ रहे हैं या दो लोग जीहां दोस्तों और आपके जीवनकाल में कहें कि स्वाम भगवान का भेजा हुआ या दो लोग को ऐसे तरकियों पर लेकर जाने वाले हैं जिनसे दोस्तों अब आपको गरवी का मुद देखना ना मुमकिन हो जाएगा आप उन बुलंदियों को छूलेंगे जो आप कभी सपने में भी नहीं सोचे थे और आप आपके दूसमन भी कुछ नहीं बिगाल सकता क्योंकि दोस्तों या जो दो वेक्ति हैं सम इस्वर के अनुसार ही भेजे गए दिबिश सकती होंगे भगवान का भेजे गए दो एसे लोग होंगे जो कि आपको अब तरक्की पर तरक्की मिलेंगे जिससे दोस्तों सभी लोग आपके चलकर काम देगा आप उन सभी के लिए एक मसीहा बन जाएंगे जिहां दोस्तों इसलिए दोस्तों इसमें आपका भी कर्तब होता है इसमें आपका भी दावित होता है कि इतने बड़े मोके जब आपके पास हो जब आपके हाथ में हो तो दोस्तों यह समें आप कोई भी गर खोजते होंगे कि आखिर इसने इतने कम समय में क्या बर्दान क्या तकरीब अपनाई है जिससे यह इतनी बड़ी काम्यावी प्राप्त कर ली है जहां दोस्तों आपको बता दें कि जो व्यक्ति दूसरे के तरकी को देखकर जलता है वह सहन नहीं कर सकता वह कभी भी आगे खेत्रों को लेकर सब्दान रणे होंगे कौन-कौन से कार आपके लिए भागिशाली होंगे और किन खेत्रों आपके घर और आपके परिवार में सदा किर्पा बरसाते रहे। आए दोस्तों बात करते हैं कि भागवान का भेजा हुआ याद दो लोग आपके किसमत को केसे बदल कर रख देंगे। आपके जीवन काल से केसे परिसानियों का आंध कर देंगे। आपके इसे उन बुलुंदियों को छूलेंगे जिसे लोग वहवा करेंगे। यहाँ दोस्तों दोस्तों इन दुनों में आपको शमय के अनुसार अपने दिन्चारिया और गत्य विदियों में लचिलापन लाना जरूरी है। तदा अपनी बहतर कारप्रनाली की वज़े से लोगों के समक्ष परसंसा का पात्र भी बनेंगे। आपको किसी लोगों दोरा कोई महत्तपून सुचनाएं मिलेंगे जो कि आपके लिए बहुती फायदे रहेंगे। वो दोस्तों जो सुचना मिल शकते हैं वो भगवान का दिया हुआ एक बरदान होगा। जो कि आपको इन दिनों में कारवारी इस्ति में सुधार भी आएगा। तो आपको अपनी महनत और योगता के अनुसार परिनाम भी मिलेंगे। दोस्तों दामपद जीवन से समन्दित समस्या का आपसे समानजा सद्वरा आवसी समस्या का समाधान मिलेगा। प्रेम पर समयमें भी नजदी किया बढ़ेगी। तो आपको इन तरकियों देखकर बाहरी लोग आपके जलन की भावना से कुछ भी कर सकते हैं। इसलिए बाहरी लोगों का हस्तशेव अपने वेक्तिगत मामलों में ना होने दें। वरना गर का सुख़द माहौल में भी हल्की फुल्की नौक जोध उत्वन हो सकती है। अब अपने वीवेक वास समझदारी दवरा किसी भी मसले को सामाधान पाने में समख्च रहेंगे। अपने काम करने की तरेकिये के बारे में दूसरों को न बताएं। कोई आपकी नकल कर सकता है। सरकारी स्रेवरात लोगों को आज कोई महत्वपून कारबन मिल सकता है। धर परिवार की व्यस्ता मधूर बनी रहेगी। प्रेमी प्रेमी में काव को मुलाकात के आफसर भी मिलेंगे। महिलावर को अपने स्वास्त के परती विसेज ध्यान रखने की आवस्ता है क्योंकि किसी परकार की इनफेक्सन होने की आसंका बन रही है। दोस्तों आप यदि जमीन जायदाद वाले लोग हैं तो परपटी या अन कोई मसला चल रहा है तो किसी मदस्ता से हल होने की पूरी शामभावना है। संतान के सिक्षा या केरियर समेंदे कोई सुचना मिलने से बहुत अधिक राहत मैसूस होगी। अपने मेहनत और योगता पर विश्वास रखना आपको सफलता देगा। इनके साथ साथ दोस्तों आपको इन दुन में कुछ शाबदानियां भी रखने की ज़रत है। आप बहुत अधिक भावुक रहने जेसी कमजोरी पर काबू पाएं परना कुछ लोग आपकी इस कमजोरी का फैदा भी उठा सकता है। इसलिए साथ दोस्तों आपके तरीके की पीछे सिर्फ वो दो लोगों का हाथ होंगे जो आपको इन दुन में अनेक परकार के अनेक कामों में आपको हाथ बटा रहे हैं जिसे आपको आपके घर में परिवार में खुशाली बतावरन रहने लगा है। इसलिए दोस्तों आप आप घबराये नहीं क्योंकि भागवान का दूत आप आपके परचाई बनकर हर एक मोड पे खाड़े होंगे। वारे सदस्यों का भी शहयोग मिलेगा और आप जितनी महनत करेंगे भाग भी उतना ही आपका शहयोग करेगा। कोई रुका हुआ या उधार दिया हुआ पैसा हासिल करने के लिए समय बहुत ही अनुकुल है। दोस्तों आपको इन दुनों में थोड़ी से सावधानी आपको कई परेसानियों से बचाएगा। युवाओ को किसी व्यावसाय समय लाबदायक जानकारियां भी मिलेगी। इसलिए आप इमंदारी से सभी काम करें। आपको अवसी सपलता मिलेंगे। वहीं बात करता आपके लव लाइप के बारे में पती पतने के विश भावत्मां मदूर बनी रहेगी। किसी विप्रित लिंगी मित्रिक के मिलने से मन परहुलित रहेगा। रामपत चीवन में उची समांजस बना रहेगा। ट्रेम समन्द को भी विवाब में परिनित होने की आफसर प्राप्त होंगे। तो आपके स्वास्त के बारे में देखा जाए तो बरतमान मोसम की वज़े से आवस्यक सावधानियां जरूर बरते हैं। ज़ा अपने दिन्चारिय और खान पान को भी समयत रखना अवस्यक है। बरतमान मोसम की वज़े से स्वास्त परभावित हो सकता है। इसलिए अपने स्वास्त पर अधिक ध्यान दें। इसलिए आपके जुड़ो वन्नसों में दर्द जिसी समस्या रहेगी। इसलिए खासी और जुखाम की समस्या रह सकती है। अपका भागे साली रंग और भागे साली आंक क्या है। दोस्तों आपका भागे साली रंग नीला है और भागे साली आंक छे है। दोस्तों भगवान भोलेनात का अश्रवात आप सभी को प्राप्त हो। सच्चे दिल से कमेंड बॉक्स में जै महाकाल जड़ो लिखें और वीडियो को लाइक सेर ज़रूर करें धन्यवाद